Hello students, welcome back to my channel SUSHMITA SV। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मैं अपने चैनल SUSHMITA SV पे। तो Class 10 आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ Biology का Chapter 1 जैव प्रक्रम। हम जैव प्रक्रम पढ़ रहे थे। इसके पहले मैंने जैव प्रक्रम में आप लोगों को ऑलरेडी क्लास जो है जैव प्रक्रम चैप्टर का ऑलरेडी मेरी चैनल पे अपलोडेड है। जिन्होंने भी पहली वीडियोस नहीं देखी है वो जाकर पहले के वीडियोस ज़रूर देखें, ताकि आगे जो भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया है वो आप लोगों को पता चल पाए। ठीक है, तो सबसे पहले, अ, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको कोई भी बैकग्राउंड नॉइजेज आती है गाड़ियों की तो प्लीज़ थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, उसके लिए पहले से आपको सॉरी। ठीक है, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर जो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। तो अमीबा, लाइक, सबसे पहले आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, लाइक वीडियो में आप देख पा रहे होंगे अमीबा में पोषण। तो जो पहले की वीडियो है उसमें मैंने ऑलरेडी अमीबा के बारे में थोड़ा बहुत आप लोगों को बताया है। तो आज हम देखते हैं अमीबा में पोषण। ये जो डायग्राम है अमीबा का, जो डायग्राम मैंने बनाया है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि अमीबा में पोषण बताए, अमीबा का पोषण, अमीबा में पोषण किस प्रकार होता है, तो अगर आप इस प्रकार डायग्राम बनाकर अगर आप दिखाते हैं अमीबा का पोषण तो आपको अच्छे मार्क्स मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मैं आज आप लोगों को बताने वाली हूँ, बहुत अच्छे से समझाने वाली हूँ अमीबा में पोषण। तो अमीबा जो है, आप देखिए अमीबा की जो आकृति है ना वो चेंज होती रहती है। अमीबा की कैसी आकृति होती है, अमीबा की जो भी आकृति है वो हमेशा क्या होती है, चेंज होती रहती है। उसकी आकृति एक जैसी नहीं होती है। और वो एक क्या है, एक कोशिकीय जीव है। अमीबा कैसी जीव है, एक कोशिकीय जीव है, वो एक कोशिकीय जीव है अमीबा। और अमीबा का कोई भी आकार नहीं होता, वो मतलब अपने आकार को, मतलब अपने अनुरूप वो अपने आप को ढाल लेता है, उसका कोई आकार निश्चित आकार नहीं होता है। तो यहाँ पे अमीबा क्या करता है, अपना भोजन किस तरीके से पकड़ता है, किस तरीके से तोड़ता है, तो आइए देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए अमीबा में एक केंद्रक होता है, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, यह है केंद्रक अमीबा का। और यहाँ पे देखिए बाहर में क्या है, खाद्य कण है। ये मान लीजिए कोई खाना है, कोई भोजन है, अमीबा का खाद्य कण है। तो ये क्या करता है, उस भोजन को किस तरीके से पकड़ता है। मान लीजिए यहाँ भोजन है तो वो अपने कूटपाद, ये जो दोनों निकले हुए हैं ना ऐसे और ऐसे, ये दोनों उसके क्या है, कूटपाद है, पैर है। जिस तरीके से हमारे हाथ और पैर होते हैं उनमें भी ऐसे वो उनका अमीबा का ये हाथ और पैर है। ठीक है, तो यहाँ पे अमीबा क्या करती है, तो यहाँ पे अमीबा क्या करती है, अपना भोजन इस कूटपाद के द्वारा, ये जो उनका कूटपाद है इसके द्वारा वो अपने भोजन को क्या करती है, पकड़ती है। वो अपने भोजन को पकड़ती है। आप नेक्स्ट वाले पिक्चर में देख पा रहे होंगे कि ये खाद कण देखिए अमीबा के अंदर चला गया, क्योंकि यहाँ पे मान लीजिए खाद कण है तो वो अपने पैरों को इस तरीके से कूटपाद को फैला के उस भोजन को अंदर ले लेती है और वो उसको कहाँ पे लेती है, खाद रितिका में लेती है। उस खाद कण को वो अंदर कर लेती है खाद रितिका में, ठीक है। उसके बाद इस प्रकार से वो क्या करती है, अमीबा अपना पोषण क्या करती है, ग्रहण करती है। इस रितिका में जाकर के क्या होगा, भोजन टूटेगा। जिस तरीके से हमारा भोजन क्या होता है, मुंह से होता हुआ पेट में जाता है, पेट में जाकर के छोटी आंत बड़ी आंत सब में जाकर के भोजन क्या होता है, टूटता है। उसी तरीके से अमीबा का भी जो भोजन है वो खाद रितिका में जाकर वो क्या करता है, यहाँ पे रसधानी होती है उसमें अमीबा अपना भोजन को क्या करता है, तोड़ता है। तो इस प्रकार से अमीबा में क्या होता है, पोषण होता है। तो ये जो डायग्राम है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको प्रैक्टिस कीजिए ताकि जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाए अमीबा में पोषण तो आप इस डायग्राम की को दिखा करके और अच्छे से आप इसको लिख पाए, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए नेक्स्ट हम देखते हैं पाचन तंत्र। अब पाचन तंत्र क्या है, तो कई तंत्र मिलकर भोजन को पचाने और उससे पोषण अवशोषित करने में मदद करता है, उसे पाचन तंत्र कहते हैं। कई तंत्र मिले होते हैं, एक तंत्र से भोजन नहीं पचता है, क्योंकि भोजन डायरेक्ट जैसे पहले वो हमारे मुंह में जाता है, मुंह में हम दांतों के द्वारा भोजन को चबाते हैं, फिर वो नीचे जाता है हमारे नलिका के द्वारा वो नीचे जाएगी, फिर वो आमाशय में जाएगी, छोटी आंत में जाएगी, बड़ी। तो ये कई तंत्र मिलकर जो भोजन को पचाने और उससे पोषण अवशोषित करने में मदद करता है, उसे क्या करते हैं, इन तंत्रों को क्या कहते हैं, पाचन तंत्र कहते हैं, ठीक है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप एंड तक नहीं देखिएगा तो आपको पूरी चीज़ अच्छे से पता नहीं चलेगी। और जो भी आप पढ़ रहे हैं उसी से आपका जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होगा तो उसी से आप उसको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का आंसर कर पाएंगे, क्योंकि आप बिना पढ़े तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट आइए देखते हैं पाचन। अब पाचन क्या है, जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में तोड़ना ही पाचन कहलाता है। जटिल पदार्थ, यहाँ पे जटिल पदार्थ का मतलब क्या होता है, तो देखिए रोटी है तो वो एक जटिल पदार्थ है, जटिल है ना भाई, रोटी है, पूरी गोल सी रोटी है। अब उसको मुंह में छोटी सी रोटी को डालते हैं, उसको तोड़ते हैं, दांतों के द्वारा उसको चबाते हैं, ठीक है। इस तरीके से उसको तोड़ करके फिर वो नीचे नलिका के द्वारा जाती है हमारे पेट में, आमाशय में। तो वही जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में तोड़ना ही पाचन कहलाता है। और पाचन का मुख्य कार्य भोजन से ऊर्जा प्राप्त करना है। पाचन का मुख्य कार्य क्या है, भोजन से हमें क्या मिलता है, ऊर्जा मिलता है। तो इसका मुख्य कार्य ही है भोजन से ऊर्जा प्राप्त करना, ठीक है।
अब आइए देखते हैं आहार नाल। तो ये क्वेश्चन जनरली आपको ऑब्जेक्टिव में ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है। आहार नाल की लंबाई, तो आहार नाल की लंबाई होती है 32 फीट या 8 से 10 मीटर होता है। अगर मीटर में आप बोलो तो 8 से 10 मीटर होता है और फीट में 32 फीट। आहार नाल का पहला भाग है मुख गुहा। मुख गुहा मुंह जो है वो आहार का, वहीं से हम भोजन ग्रहण करते हैं, तो उसका फर्स्ट भाग है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ग्रास नली या ग्रसिका। ग्रास नली या ग्रसिका क्या है? इसकी लंबाई 25 सेंटीमीटर है और इसमें पाचन की क्रिया नहीं होती है, ठीक है। ग्रास नलिका ये जो नली टाइप की होती है ना, उसी को कहते हैं ग्रास नलिका, जहाँ से मुंह के बाद जो है, जैसे मान लीजिए ये मुंह के बाद जो भोजन जो नलिका में जाती है, नली में जाती है, उसी को कहते हैं ग्रास नलिका, ठीक है। मुंह गुहा, अब देखिए मुंह गुहा में क्या-क्या होता है। जो मुख है उसमें क्या-क्या होगा? जीभ होगा। हमारे मुंह में क्या-क्या है? जीभ है, दांत है और लार ग्रंथियां हैं। क्या ग्रंथियां हैं? लार ग्रंथियां। अगर आपको ऑब्जेक्टिव में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि मुख गुहा में जन क्या-क्या पाया जाता है, तो जीभ, दांत और लार ग्रंथियां। अब देखिए दांत, कितने दांत होते हैं हमारे, लाइक मानव शरीर में कितने दांत होते हैं हमारे? तो 32 दांत होते हैं। कितने दांत होते हैं? 32। और प्रकार उसके कितने होते हैं? 4 प्रकार के दांत पाए जाते हैं। ये आप लोग साइंस में क्लास 4-5 से ही पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है। तो हमारे दांत टोटल कितने होते हैं? 32 होते हैं। उनका प्रकार क्या है? 4 है। आइए अब देखते हैं जीभ के बारे में। तो हमारा जो जीभ होता है, ठीक है, उसमें देख हम लोग देखेंगे छोटे-छोटे उभरे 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 दाने होते हैं, ठीक है, जीभ में। तो जीभ में हमें देखने को मिलता है छोटे छोटे उभरे उभरे दाने। तो ये हमारा जीभ है यहाँ पे, और उसमें हमारे जीभ में क्या पाया जाता है? स्वाद कलिका। आपको भी पता है जीभ से ही हम किसी चीज़ का स्वाद को टेस्ट करते हैं। जीभ से ही हम क्या करते हैं, कोई भी चीज़ का स्वाद लेते हैं। हम बिरयानी खा रहे हैं तो उसका स्वाद हमें कैसे पता चलेगा? जीभ से ही पता चलेगा ना। जीभ से ही हम उसको खाते हैं, चखते हैं। कोई भी चीज़ अगर आ, हमारी, जैसे हम किचन में खाना बना रहे होते हैं या मम्मी बोलती है कि टेस्ट करके देखो इसमें नमक हुआ है या नहीं, तो वो किस चीज़ से पता चलता है? स्वाद कलिका से ही पता चलता है कि हाँ ज़्यादा नमक हो गया, नमकीन हो गया मम्मी, ज़्यादा खट्टा लग रहा है। तो ये स्वाद कलिका से पता चलता है। तो हमारे मुंह में 3 जोड़ी लार ग्रंथियाँ होती है। कितनी जोड़ी लार ग्रंथियाँ होती है? 3 जोड़ी होती है। पाचन की ग्रंथि प्लस पाचन क्रिया मिलकर क्या बनाता है? आहार नाल। पाचन, पाचन की जो ग्रंथि है वो और पाचन क्रिया मिलकर क्या बनाता है? आहार नाल। अभी हम लोगों ने ऊपर में भी देखा, अभी मैंने बताया भी आपको आहार नाल की लंबाई, तो आहार नाल की लंबाई है 8 से 10 मीटर। आहार नाल का सबसे बड़ा भाग कौन है? छोटी आंत है।
आहार नाल का ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि आहार नाल का सबसे बड़ा भाग क्या है, तो छोटी आंत है। भोजन का सबसे अधिक पाचन कहाँ पे होता है? छोटी आंत में ही भोजन का सबसे अधिक पाचन होता है। ये सबसे बड़ा भाग भी है और यहाँ पे भोजन का सबसे अधिक पाचन होता है। अब देखते हैं, देखिए भोजन सबसे पहले आमाशय में जाएगा, ठीक है, हम भोजन ग्रहण करते मुंह से लेते, फिर ये आमाशय में गया, आमाशय से कहाँ गया, छोटी आंत, फिर होती है बड़ी आंत में जाती है। तो बड़ी आंत में भोजन अंतिम रूप में पचता है। बड़ी आंत मतलब छोटी आंत में जितना भोजन पचाना होता है वो पचाते, फिर वो छोटी आंत में जाता है, अंतिम रूप से जो भी पच पचाने लायक है वो उसको पचाती है। जो भोजन नहीं पचता है वो रिक्टम में रेक्टम में जाता है। जो भी भोजन नहीं पचता है वो कहाँ चला जाता है, रेक्टम में चला जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसको ज़रूर से ज़रूर याद रखिए। आहार नाल एक कुंडली रचना है जिसकी लंबाई करीब आठ से दस मीटर तक होती है। यह मुख गुहा से शुरू होकर मल द्वार तक होती है। आहार नाल मतलब पूरी आहार की जो प्रक्रिया होती है, जिन जिन जगहों जिन जिन मतलब शुरू होती है, मुंह से शुरू होती है, आमाशय है, छोटी आंत है, बड़ी आंत है, तो वो पूरी जो है वो क्या होती है, आहार नाल होती है। तो ये कुंडली जैसी रचना है, इसकी लंबाई कितनी है, आठ से दस मीटर तक होती है और ये मुख गुहा से शुरू होकर मलद्वार तक होती है। मुख गुहा आहार नाल का पहला भाग है। यह ऊपरी तथा निचले जबड़े से घिरी होती है। मुख गुहा में जीभ तथा दांत होते हैं। अभी मैंने बताया जीभ, दांत, लार ग्रंथियां यहाँ पे पाई जाती है। हमारे मुख गुहा में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है। हमारी मुख गुहा में कितनी लार ग्रंथि पाई जाती है? तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है। लार ग्रंथि से निकलने वाला सबसे प्रमुख हार्मोन है टाइलिन। ये इंपॉर्टेंट है कि लार ग्रंथि से निकलने वाला सबसे प्रमुख हार्मोन क्या है? टाइलिन है। ठीक है, अब टाइलिन के बारे में जान लेते हैं। टाइलिन कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। जीभ के ऊपरी सतह पर कई छोटे छोटे अंकुर होते हैं जिन्हें स्वाद कलियां कहते हैं। अभी हम लोग जीभ के बारे में देख रहे थे कि जीभ में कई उभरे उभरे छोटे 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 अंकुर होते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, स्वाद कलियां कहते हैं। इसी की वजह से हम स्वाद को क्या करते हैं, स्वाद का पता लगाते हैं। नहीं तो हम कुछ भी भोजन खाते हैं हमें तो स्वाद का पता नहीं चलता। ठीक है, अब देखिए स्वाद कलियों के द्वारा ही भोजन के मीठा, खट्टा, खारा और कड़वा आदि का ज्ञान होता है। स्वाद की जो कलियां है, जैसे मैंने पहले भी आप लोगों को बताया, स्वाद की जो कलियां है उसी के कारण भोजन कैसा है, मीठा है कि खट्टा है, खारा है, कड़वा है, इसका ज्ञान हमें होता है। किसके द्वारा होता है? स्वाद कलियों के द्वारा होता है। अब यहाँ पे दांत के बारे में मैं सिर्फ उसका एक डायग्राम ही लेकर के आई हूँ। इसके आगे के क्लास में मैं आप लोगों को दांत का अच्छे से, मतलब दांत के बारे में अच्छे से मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखिए दांत जो है, यहाँ पे हमारे दांत इस टाइप के होते हैं। तो ये जो नीचे की ओर जो धंसा हुआ पार्ट होता है उसको क्या कहते हैं, जड़ कहते हैं। जो यहाँ गर्दन होती है बीच वाली पोर्शन, उसको क्या कहते हैं, ग्रीवा कहते हैं। ठीक है, देख पा रहे होंगे आप, इसको कहते हैं ग्रीवा। ठीक है, और उसका जो ऊपर का जो नुकीला पार्ट है उसको हम क्या कहते हैं, शिखर कहते हैं। ठीक है, ये दांत का डायग्राम है। तो देखिए अगर आप कोई चीज़ को साइंस में डायग्राम बना करके भी दिखाते हैं तो टीचर पे एक अच्छा वो छाप पड़ता है आपका, तो वहाँ पे आप मार्क्स ज़्यादा गेन कर सकते हैं साइंस में। जैसे आप में अमीबा का पोषण आपसे पूछा गया, आपने उसको लिख दिया, पैराग्राफ वाइज लिख दिया, मान लीजिए अमीबा में पोषण कैसे होता है, लेकिन अगर आप बगल में छोटा सा एक अच्छा सा सुंदर सा डायग्राम भी बना देंगे, एक तो आपकी कॉपी भी भर जाएगी, ऊपर से टीचर को ये भी पता चलेगा कि बच्चे ने अच्छे से पढ़ाई किया है, बच्चे को पता है कि किस तरीके से होता है। तो ये थोड़ा सा ट्रिक इस्तेमाल कीजिएगा एग्ज़ाम में ताकि आपको अच्छे मार्क्स आए। जैसे अगर आपको दांत के बारे में पूछा जाए तो आप लाइन में तो वर्ड वाइज तो लिख ही रहे, शब्दों से तो आप लिख ही रहे हो, बट अगर आप डायग्राम भी बना के उस चीज़ को दिखा दें तो ये बहुत अच्छी एक छाप पड़ती है और आपका मार्क्स बहुत अच्छे आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आपको टीचर मार्क्स देंगे ही देंगे। ठीक है, तो पाचन के बारे में जो हम पढ़े तो ये देखिए पाचन तंत्र का, पाचन तंत्र का भी डायग्राम बनाने के लिए आपको देता है कि कैसे वो मुख से स्टार्ट होता है, नली जाता है, फिर कैसे छोटी आंत होती है, ठीक है, कैसे बड़ी आंत होती है, ये भी आपको दिखाने के लिए कहा जाता है। तो अगर आप पढ़े हुए होते हैं तो आप बना सकते हैं ये डायग्राम। ठीक है, अगर आप पढ़ाई किए हुए तो आप देख रहे होते, तो अगर आप पाचन तंत्र में जितना भी आपको लिखने को आता आप लिख करके अगर बगल में आप डायग्राम बनाते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा है कि आप इसमें स्कोर बहुत अच्छा कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम मिलते हैं। आगे जो भी आप लोगों को बताना है दांत के बारे में, आगे जो भी आप लोगों को एक्सप्लेन करना है, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर के आऊँगी। तो आज के लिए इतना ही। तो अभी भी जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। एंड मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ग्रुप से ज़रूर जुड़े। वहाँ पे आपको हर जो भी चीज़ मैं यहाँ पढ़ा रही हूँ उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही।